समावेश्ट हो इसके पूरी रूप रेखा सम्रिधान प्रस्तुत करता है संस्कीरता रूडिवादी और अन्याय अमान दिये रवस्थाओं के सांग पर समानता न्याय द्रसी और सुरक्षा की रवस्था रवक्षा धुनगा अम्रेट करने सम्रिधान चिल्टी के रूप में प्रत्तु कीती सबसे बड़ी बास जो उनके मन मस्किश में रही बहती स्प्रियोंट और अमसुची जाती के लोगों की नर्किये और पशूश के भी अत्तर स्थिति इस स्थि में भार्टी समाज के 3-4 भाव को पंगू बना दिया था भारत के सम्विधान में डॉक्टर अम्बेटकर ने प्रियों को समामता के पूरे-पूरे अफ्सर पतान किये ताकि ने जीनता की देडियों को तोड़ कर स्वतंतर हो सके भारत के सम्विधान में हर करद महिलाओं को पुर्षों के समान अधिकार पतान किये रहे लेक्तिय अधार पर किसी भी प्रकार का भेट्थाओं डॉक्टर अम्रेटकर ने नहीं किया यदि भारत की सम्विधान की हम शब्तावली पर गौर करें या उनके अर्थ को समझें तो हमें पता चलेगा कि भारती सम्विधान भारती महिलाओं की समांका का सबसे बड़ा पोशत है प्रवक्ता है और उनके अधिकारों की सबसे बड़ी गारंटी देता है अरुचेद पानला अपने आप में बोलता है कि भारत का संपिधान समांता और मुलाओं को समांता का अधिकार तिलाने के बैधानिक और प्रशासनिक प्राप्वानों के अंतरगत मरिलाओं की समांता नारी कर्जान के लिए अनेक कानून, केद्र और राज़स सरकारों में बनाए हैं इसमें समाजिक पूरूतियों को लिखाने के भरसर पर्याद किये गए हैं जैसके की तहेज, बांगिवा, तहिक शोषन, आधिक और रोक्रे सम्बंदी कानून बनाएं आठिकर 16 लोग नियोजन के प्राभवान में एक और मुनिलाओं को सरकारी नौकरी में योग देता के आधार पर सरकारी नौकरियों में आने के अफसर पड़ान करता है बही महिलाओं के नौकरियों में आच्षण के अचंत्यों को भी सरी भेराता है महिलाओं को अपना विकास और उन्नस्टी के अधिकार प्रकार करता है इस प्रकार पुरुषों को अधिकार प्राम है शोषण के दिरुद अधिकार में उन्होंने जैरिक शोषण को सबसे मजिलाउं के लिए सबसे बुरी बिड़मना माना यह शोषण विभिन हुखों में आधिकार से चला आ रहा है चैनलों का देदासी परंकड़ा हो या फिर बेश्य व्रिस्थी हो इन्होंने नारी को हमेशा एक भोक्या की बस्तू बनाया है सब्यों तक इस समाज में एक और पुर्शों को अनेक पत्निया रखने का दिकार था और स्रियों को विद्वा होने पर भी दूसरे शागी का दिकार हुनी था सब्यों से चले आज़े इस समाजिक अन्याय के कलंग को भारती समाज के सिर्फ पर पूरी तरीके से खर्म करने का श्रय भारत की सम्विधान ने दिया जिसके निर्माता डॉक्टर भीड़ा अंबेटकर ही थे अगर मैं डॉक्टर अंबेटकर को फादर अप मॉर्डर इंडिया कहूं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि उन्होंने ऐसा साभित दिया और इसके अलावा तो पहले नारिवादी थे मैं तो कहती हूँ कि केवल अनुसुचित जाती की महिलाओं को ही नहीं प्रतेग महिलाओं को हमेशा उनका गुंदान और वास्तविक रूप से उनकी फूदा कर ली थे तो कि वही सब्से बड़े नारिवादी थे देखिए इंग्लैड और अमेरिका की महिलाओं को गोड की अधिकार के संधर्ष करना पड़ा था लेकिन भारत की महिलाओं को आपने कभी भी सुना होगा कि भारत की महिलाओं को गोड देगे के संधर्ष करना पड़ा क्योंकि दॉक्टर अंगेटकर ने सम्मिधान बनाते समय भी माईलाओं को गोड का अधिकार देती है इसलिए भारत की माईलाओं को हमेशा उनका रिमी रूहना चलिए इवन इंग्लेंड और माईलाओं जर्मली की माईलाओं नेकि गोड डालने के संधर्ष किया लेकिन भारत के माईलाओं को नहीं दर्ना पड़ा क्योंकि हमारे डाप्तर अंगेटकर हमारे साथ थे जिनोंने हमारे अधिकारों का ध्यान दखा और हमें इतना बड़ा अधिकार गोड डालने का अधिकार दिया क्योंकि पहले इस होता जाता था कि महीलाओं की मांसिक्ता जो है वो मांसिक रूप से इती सबर नहीं है कि गोड डालने का दिकार उन्हें दे दिया जाए लेकिन बक्तर अमबेटकर महीलाओं की योगयता से शुरू से भी अगर थे बे महीलाओं को बेहत सम्मानिक समझते थे और योगयती समझते थे इसलिए सम्मिधान के साथ भी डाक्टर अमबेटकर ने उन्हें गोड डालने का दिकार दिया इसके अलागा महिलाओं को पुर्षों के समान बेतन देने का भी अधिकार डॉक्टर अम्रेटकर ने दिया और एक बहुत जी महत्वपूर्ट बार जो कि इस देश की महिलाओं जब भी मैटनेटी लीड का लाव खाती है तो शायद ही कभी डॉक्टर अम्रेटकर का नाम लेती हैं लेकिन चाहे समाने बर की महिला हो चाहे स्टी, स्टी, ओबीसी जब भी महिलाओं ये मैटनेटी लीड का लाव लेती हैं तो उन्हें हमेशा डॉक्टर अम्रेटकर को याद रखना चाहिए ये इतनी बड़ा लाव थी डॉक्टर अम्रेटकर का ही चाहिए इसके फीचे रीजन ये था कि बच्चों का जन देना महिलाओं का अनिवारे का रहे हैं डॉक्टर अम्रेटकर ने बारभों के स्वास्प, पालेट पोशेट की पूरी जिम्लेगारी सरकार पढ़ा ही ये बच्चों की स्वास्थी पूरी स्वाक्षा के लिए प्राठान गनाए दैने एक स्वास्थ शिशू भी राश्चता बुच्च्चे है इस कथे को डॉक्टर अम्रेटकर ने सबैर ध्यान में रखा और संबिध्यान में बैसी ही विरंस्था कर उसकी स्वाक्षा की कारेंटी पर मोहर लगाए इसके अलावा अक्सर हम महेंगाई से परिशान रहे हैं कि इतनी महेंगाई हो रही है देखे इतने साल पहले भी डॉक्टर अम्रेटकर ने हर छे महीने में महेंगाई बत्ते की बात की थी हमारी महिलाएं अक्सर महेंगाई से परिशान रहे हैं जिसकी वबस्था डॉक्टर अम्रेटकर ने बहुत साल पहले ही थी याने कि ऐसा शाय ही कोई पहलू हो जिसके बक्तर अम्वेटकर में सोचा शंभ्या ना हो हर एक चीज के उपर बीमा से लेकर महगाई से लेकर माईला अधिकारों से लेकर हर एक पहलू पर उन्होंने घहराई से अथ्यम किया और उसके बारे में प्राफधान बनाए जो कि हमारे सामाजने लोगों को इसकी बहुत कम चार्थारी होती है तो मैं चहूंगी कि ये सब दी महगाई भटता लेते समय हमेशा डॉक्टर अम्वेटकर के ये वे कामों को हम अपने हिर्दे में जरूर याद रहे कि एक बगान की इस जटी पर आया था और उन्होंने हमें पास्तविक्ता में यथाठ में अधिकार दिये और हमें सम्मान धूरत और गरीमा पूर्ण जीने का लिए